नमस्कार, मैं alok tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आदरणीय दर्शकों, आज मैं आपके सामने पुनः एक नया विषय लेकर के प्रस्तुत हुआ हूं। आज का विषय बहुत ही रोचक है, बहुत ही रोचक जानकारी के साथ हम आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं। लेकिन इस विषय पर आगे बढ़ने से पहले मैं अपने पुराने दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। लेकिन हमारे चैनल के नए दर्शक जो कि पहली बार हमारे चैनल का वीडियो देख रहे हैं, उनसे एक अनुरोध करता हूं कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब जब हमारे द्वारा वीडियो अपलोड किया जाए तो सबसे पहले सूचना आपको ही प्राप्त हो। अब हम यह जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि आज की वीडियो में, आज की जानकारी में चर्चा का विषय क्या है। आज की वीडियो में चर्चा का विषय है पंचधातु। जी हाँ, आज हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे कि पंचधातु क्या होता है, पंचधातु में किन किन धातुओं को मिलाया जाता है, पंचधातु में जिन जिन धातुओं को मिलाया जाता है उनका अनुपात क्या होता है, पंचधातु का उपयोग कहाँ होता है और पंचधातु का लाभ क्या होता है। इस तरह की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए और जानिए पंचधातु के बारे में संपूर्ण जानकारी। पंचधातु, जैसा कि नाम से ही प्रतीत हो रहा है, पंचधातु अर्थात पांच प्रकार की धातुओं का मिश्रण। पांच प्रकार की धातुओं के मिश्रण से बनने वाला धातु पंचधातु कहलाता है। लेकिन इसमें कौन-कौन सी धातुओं को मिलाया जाता है? जी हाँ, पंचधातु में सोना, चांदी, तांबा, लोहा एवं शीशा, इन पांच धातुओं को मिलाया जाता है, तब जाकर के पंचधातु का निर्माण होता है। लेकिन इन धातुओं का अनुपात क्या होना चाहिए? पांच धातुओं से मिलकर पंचधातु तो बन जाता है, लेकिन इनका एक निश्चित अनुपात होता है। यदि इनके अनुपात में ऊपर नीचे हुआ तो शुद्ध पंचधातु नहीं बन पाएगा। शुद्ध पंचधातु बनाने के लिए सभी पांच धातुओं को समान मात्रा में मिलाया जाता है, तभी शुद्ध और सही पंचधातु बन पाता है। पंचधातु को पंचलौह या मिश्र धातु भी कहा जाता है। अब हम पंचधातु की उपयोगिता जान लेते हैं। पंचधातु को बहुत ही पवित्र, बहुत ही शुद्ध माना गया है, जिसके कारण इसका उपयोग हिंदू और जैन प्रतिमाओं के निर्माण में किया जाता है। प्राचीन काल से ही पंचधातुओं से बनी मूर्तियों का चलन चला आ रहा है। यदि आप महाभारत काल की बात करें तो भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को एक ढाल दी थी जो कि एक पंचधातु से बनी हुई थी। इसके अलावा पंचधातु का उपयोग आभूषण जैसे कि अंगूठी या हाथ का कड़ा बनाने के लिए भी किया जाता है। अब हम पंचधातु धारण करने की विधि जान लेते हैं। सबसे पहले तो आप जिस रूप में पंचधातु पहनना चाहते हैं, चाहे अंगूठी हो या कड़ा हो, आप उसे बनवा लें, लेकिन आपको एक बात ध्यान रखना है कि आपको अपने अनामिका उंगली, जो कि रिंग फिंगर के नाम से जाना जाता है, उसमें पंचधातु धारण नहीं करना है। उसके अलावा किसी भी उंगली में आप पंचधातु धारण कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप पंचधातु धारण करें, उसके पहले पंचधातु का शुद्धिकरण जरूरी होता है। यदि पंचधातु की मूर्ति स्थापित करते हैं तो प्राण प्रतिष्ठा की आवश्यकता होती है। पंचधातु धारण करने के लाभ। आइए अब हम पंचधातु धारण करने के लाभ के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। पंचधातु पहनने से महालक्ष्मी की कृपा होने लगती है। यदि आप पंचधातु धारण कर लेते हैं, चाहे अंगूठी के रूप में चाहे कड़ा के रूप में, तो महालक्ष्मी की कृपा होती है, आपकी आर्थिक संपन्नता बढ़ने लगती है, आपकी गरीबी दूर होने लगती है। पंचधातु पहनने से हमारे आसपास जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा फैली हुई होती हैं उन सब का नाश हो जाता है। यदि आपके आसपास कोई नकारात्मक शक्ति है, कोई बुरी शक्ति है, कोई किया धरा हुआ मामला है, वह सब नाश होने लगता है। पंचधातु पहनने से जातक के मन मस्तिष्क में सकारात्मक विचार आते हैं और जातक के प्राण शक्ति में वृद्धि होने लगती है। यदि कोई इंसान अपने जीवन का लक्ष्य निर्धारित नहीं कर पा रहा है, जीवन में असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि क्या करें क्या ना करें, यदि ऐसी स्थिति आपके साथ भी है तो पंचधातु से निर्मित कोई भी चीज़ अवश्य पहने, चाहे अंगूठी पहने या तो कड़ा पहने। और इसके पहनने से आपके मन मस्तिष्क में सकारात्मक विचार आने लगेंगे, आपकी प्राण शक्ति में वृद्धि होगी, आपके अंदर जागरूकता की भावना उत्पन्न होने लगेगी और आपको लक्ष्य निर्धारण में सहयोग प्राप्त होगा, लक्ष्य निर्धारण में आसानी होने लगेगी। आपको यदि ऐसा लगने लगा हो कि आप शत्रुओं से घिरे हुए हैं, लोग आपसे जलन की भावना रखते हों और वह जलन की भावना या शत्रुता की भावना आपके घर परिवार से भी हो सकता है, बाहर के लोगों से भी हो सकता है, पास पड़ोस से भी हो सकता है, आपके कार्य क्षेत्र में हो सकता है, आपके सीनियर जूनियर जो भी कर्मचारी अधिकारी हों उनके द्वारा भी हो सकता है। यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके आसपास शत्रुता की भावना बढ़ रही है, लोग आपसे जलने लगे हैं, तो पंचधातु अवश्य पहने। इससे इस प्रकार के सारे दोष दूर हो जाएंगे और आपको लाभ की प्राप्ति होगी। इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आप पंचधातु से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर चुके हैं और मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आपसे एक अनुरोध है कि इस जानकारी भरी वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, ज्ञान बांटने से कभी कम नहीं होता है। और इस ज्ञान रूपी वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए, जिससे कि पंचधातु के बारे में अधिक से अधिक लोग जानकारी प्राप्त कर सकें। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले किसी ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव।